चलिए ये doubt देख लेते हैं class 10 binomial का जो कि है 1 0 of the polynomial 3x cube minus x square minus 3x plus 1 is 1, find the other zeros, मतलब ये px दिया हुआ है, ये px कितना दिया हुआ है, ये px दिया हुआ है 3x cube minus x square minus 3x plus 1, ये दिया हुआ है px, कह रहा है कि इसका एक 0 क्या है 1, 1 of the 0 क्या है इसका 1 है, 1 है, तो हम लोग को पता है factor theorem से कि अगर कोई x equals to, मतलब अगर 1 है, तो x minus a, मतलब x minus 1, ये एक factor होगा, किसका उसी polynomial का जिसका ये 0 है, समझे लिजे 0,1 है, तो x equals to 1, ये 0 है, तो x minus 1, ये एक factor होगा, किसका इस polynomial का, मतलब इस polynomial को divide करेंगे x-1 से तो जो qx आएगा मतलब जो quotient आएगा वो भी एक factor होगा इस polynomial का ठीक है तो हम लोग simply क्या कर देंगे और zeros निकालने के लिए इसको divide कर देंगे x-1 से और हम लोग का quotient आएगा उससे हम लोग बाकी का zeros निकाल लेंगे मतलब करना क्या है हम लोग करना है कि x-1 को divide कर देना है 3x cube minus x square minus 3x plus 1 तो ये actually करना है इसको चलिए हम लोग solve कर लेते हैं उससे पहले अगर आप लोग question no down करना है तो कर लिजी क्योंकि ये doubt question है और important भी है तो चलिए पनाते हैं इसको solve करते हैं तो आप लोग को divide करने आता है अगर divide करने नहीं आता है तो आप लोग description में link दिया वह वीडियो जाके जरूर देख लीजेगा division वाला division algorithm of polynomials चलिए हम लोग directly solve करते हैं यहाँ पर 3x cube है यहाँ पर x है तो हम लोग क्या यहाँ पर रखेंगे यहाँ पर रखेंगे 3 क्योंकि 3 नहीं है यहाँ पर और x cube चाहिए x पहले से है तो x square लेंगे तो यहाँ पर आजाएगा 3x cube x into 3x square 3x cube minus 1 into 3x square तो 3x square आएगा minus 3x square तो लिख देंगे यहाँ पर minus 3x square अब इसको minus कर लेंगे तो minus यहाँ पर plus यह दोनों cancel plus 3x square minus x square आजाएगा 2x square फिर जैसा है बाकी सब उतार देंगे minus 3x plus 1 अब यहाँ पर 2x square चाहिए तो यहाँ पर पहले plus 2 लिख देंगे और x square चाहिए 1x already है तो 1x और लग जाएगा यहाँ पर तो plus 2x हो जाएगा तो हो जाएगा x into 2x 2x square minus 1 into 2x minus 2x तो यह हो जाएगा minus हो जाएगा plus यह दोनों cancel minus 3x plus 2x minus x plus 1 तो अभी x को multiply करेंगे अगर minus 1 से तो x into minus 1 हो जाएगा minus x और minus 1 into minus 1 plus 1 फिर से इसको subtract करेंगे यह plus बन जाएगा यह minus यह दोनों cancel लिए 0 ठीक है मतलब obviously बात है कि यह factor था इसलिए remainder क्या आ गया 0 अब यहाँ पर जो quotient आ रहा है यह भी एक factor होगा क्योंकि हम लोगों पता है कि अगर 6 का factor 2 है तो 2 3 जा 6 तो यहाँ से पता चल रहा है कि 3 भी एक factor होगा इसका मतलब यह भी एक factor है और अगर यह factor है तो इससे जो x का values निकलेगा वो भी हम लोगों का zeros होगा तो चलिए निकालते x का value यहाँ से तो 3 x square plus 2 x minus 1 इसको हम लोग solve करके splitting the middle term करके x का value निकालेंगे सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग जो constant term होता है और x square का जो coefficient होता है उसको multiply करते हैं तो 1 और 3 है 1 और 3 को multiply करेंगे तो कितना हैगा 1 into 3 करेंगे तो कितना हैगा 3 ही आएगा और फिर 3 का LCM लेंगे तो 3 1s are 3 बस 3 और 1 आया 2 ही term आया 3 और 1 इसी 3 और 1 को हम लोगो इस तरह से arrange करना है कि 2 आ जाए तो हम लोग कर सकते हैं अराम सी यह 3x square 3x square रहेगा और 2x को हम लोगो लिख सकते हैं 3x minus x लिख देते हैं plus 3x minus x और minus 1 पहले से था इसको चलिए solve करते हैं इसमें से common क्या आएगा देखिए 3x common ले लेते हैं इस दोनों में से इस दोनों टर्म को देखिए इसमें भी x plus 1 है दोनों से हम लोग फिर से x plus 1 common ले लेते हैं इस टर्म में x plus 1 निकल गया बाहर बचा क्या 3x इस टर्म में x plus 1 निकल गया बचा क्या minus 1 तो यह दो टर्म्स आ गया जो कि factor है इस polynomial का इस से इस दोनों को क्या कर देगे इकुलाइस कर देगे 0 से तो x plus 1 मतलब लिख लेंगे if x plus 1 equals to 0 तो x equals to कितना गया minus 1 यह एक zeros होगा यह हम लोग का एक answer minus 1 और 3x minus 1 equals to 0 करेंगे 3x minus 1 equals to 0 करेंगे तो क्या हो जाएगा 3x equals to plus 1 तो यहां से आ जाएगा x equals to 1 by 3 एक answer one by 3 ठीक है तो हम लोगा two zeros क्या क्या आ गया x एक आ गया minus 1 एक आ गया one by three क्योंकि यह cubic polynomial था तो तीन जिरो होना चाहिए एक पहले से दिया हुआ था कितना one एक पहले से कितना दिया हुआ था one दिया हुआ था और बाकी दो हम लोग निकाल लिए कि हम लोग के एक answer है that's all यही है पूरा question का solution आप लोगे उपर note करना चाहते है note कर लीजे thank you